आज हम बनाएँगे ब्रेड से बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और अलग तरह का नाश्ता। बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला बनाएँगे। तो उसके लिए हमने एक पैन को गरम कर लिया है और उसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल गरम होते ही उसमें आधा चम्मच साबुत जीरा डाली हूँ और एक हरी मिर्च को बारीक काट के डाली हूँ। ये हरी मिर्च काफ़ी तीखी है, अगर आपकी कम तीखी हरी मिर्च है तो आप दो डाल सकते हैं। साथ ही प्याज डाल करके हल्का सा भून लेंगे। प्याज हल्का सा भुन गया है तो अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक छोटे साइज़ का गाजर कद्दूकस किया हुआ। इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे फ्राई नहीं करना है, मिलाने के बाद ही हम आलू और मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर सब्जियों को मिक्स करने के बाद उबला हुआ आलू डालेंगे। तो एक मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू है जिसे अच्छे से मैश करके डाल दिया है। चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब अच्छे से मिला लेंगे और इसे दो मिनट तक भुनेंगे। आलू के साथ साथ सब्जियाँ भी भुन जाएँगी और सारे चीज़ों का फ्लेवर आलू में अच्छे से आ जाएगा। दो मिनट तक भुनने के बाद अब हम डाल देंगे इसमें बारीक कटा हरा धनिया दो चम्मच और इसे मिलाते हुए एक मिनट और भून लेंगे। मसाला तैयार है तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और चलिए तब तक घोल बना करके तैयार कर लेते हैं। तो घोल बनाने के लिए मैंने लिया है दो चम्मच मैदा। आप चाहे तो मैदा की जगह चावल का आटा या फिर अरारोट का पाउडर भी ले सकते हैं। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच ऑरिगेनो। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका घोल बना लेंगे। एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे।
तो यहाँ मैंने घोल बना करके तैयार कर लिया है और घोल बनाने में टोटल आधा कप पानी लगा है। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। तो चलिए घोल बन गया है, तब तक हम ब्रेड की नाश्ता बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने दो ब्रेड लिया है। अब इसके ऊपर हम आलू का जो मसाला तैयार किए थे ना, वही लगाएंगे। तो यहाँ पर स्टफिंग को हम चारों तरफ ब्रेड पर अच्छे से फैला लेंगे। दोनों ब्रेड पर हमने आलू का जो मसाला था वो लगा लिया है। तो अब उसे लंबी लंबी पतली पतली पीसेस में काट लेंगे। तो एक ब्रेड में मैं यहाँ पे चार पीसेस काटी हूँ। इसी तरीके से दूसरी ब्रेड को भी काट लेंगे। अब बारी है नाश्ता बनाने की। तो यहाँ पर मैंने दो ब्रेड को मिक्सर जार में डाल करके पीस लिया था, यानी कि ब्रेड क्रम्स बना लिया था। ब्रेड की एक पीस हम ले लेंगे, उसे घोल में डिप करेंगे, उसके बाद उसे ब्रेड क्रम्स में डिप करेंगे और चारों तरफ अच्छे से ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, सारे ब्रेड को हमें इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारे नाश्ते को तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। इधर मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तेल गरम हो गया है तो उसमें एक एक करके हम नाश्ते को डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं एक बार में चार ही नाश्ता डाल रही हूँ। नाश्ता डालने के तुरंत हमें हिलाना डुलाना नहीं है, थोड़ा देर तक अच्छे से नीचे से इसे सिकने देंगे, उसके बाद ही हम इसे पलटेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं नाश्ता एक साइड से अच्छे से सिक गया है, तो हम उसे दूसरे साइड पलट लिए हैं और दूसरे साइड भी बिल्कुल उसी तरीके से हमें अच्छे से सेक लेना है। उसके बाद ही पलट करके नाश्ते को हम निकालेंगे। तो गैस की फ्लेम को हमें लो नहीं रखना है। अगर लो फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे तो जो ब्रेड का नाश्ता है वो एक्स्ट्रा तेल सोख लेगा, तो इसीलिए हमें इसे मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो नाश्ता है वो दोनों साइड से अच्छे से सिक करके तैयार हो गया है। तो हम उसे एक एक करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हुआ है, तो आप सब भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।